एक बार Vandana Trivedi जी से मेरा अनुरोध है कि वे आएं और आप सबसे कविता की भाषा में पहुंचें। Vandana Trivedi जी।
ये एक सत्य घटना की कविता है जो आज से दो तीन साल पहले पश्चिम बंगाल में एक सुगंधी नाम की लड़की भूख से मर गई थी। उसी पे कविता उठाई है मैंने। उसके सिर्फ दो छंद सुनाने चाहूँगी क्योंकि देर काफ़ी हो गई है। मूल कविता मैं उसके बाद सुनाऊंगी जो अभी हाल में ही मैंने लिखी। उस लड़की ने मरने से पहले जो शब्द कहे, एक बच्चे का हमेशा एक भाव होता है कि जब वो पीड़ा में होता है तो सदैव वो बोलता है माँ, बुखार है तो माँ, चोट लगी तो माँ। परंतु आप उस बच्चे की पीड़ा समझें कि उसने मरने से पहले भात शब्द बोला, कि उसकी भूख की पीड़ा इतनी कि उसके मरने से पहले उसके मुख से माँ शब्द नहीं निकला। निकलने वाला उस लड़की के नाम से शब्द था भात। उसी पे दो छंद आपको सुनाती हूँ। कातर आँखें सजल नयन, कह गए मन की सारी बात।
हाँ
कातर आँखें सजल नयन, कह गए मन की सारी बात।
हाँ हाँ
आपने भी तो देखी होगी बेमौसम होती बरसात।
हाँ हाँ
कातर आँखें अंधियारे से चौराहे पर बैठे थे वो दोनों साथ, कुछ दे जाते कुछ झिड़काते, मांगते वो फैलाए हाथ, किससे कहें वो मन की बात, पेट तो चाहे केवल भात।
हम्म हाँ
का
हाँ
कातर आँखें सजल नयन। जब कोई वृद्ध जोड़ा घर से निकाल दिया जाता है और वो किसी चौराहे पे बैठा है, वह चाह रहा है कि मैं कुछ काम करूं, लेकिन उसकी वृद्धता को देखते हुए कोई उसे काम नहीं दे रहा है और वह काम करना चाह रहा है। उस पे सुनिएगा।
आज उसे फिर देर हो गई, आज उसे फिर देर हो गई, नहीं मिली फिर से रोटी, बूढ़ी अम्मा के सपनों में जूठन वाली ही रोटी, किससे कहें वो मन की बात, पेट की नहीं है कोई जात।
आहा हाँ आहा आह आहा
कातर आँखें सजल नयन, कह गए मन की सारी बात।
आहा
ये चार पांच छंदों की कविता है, पर मैं दूसरी सुनाना चाहूँगी क्योंकि ये प्रोग्राम हो रहा है दिवाली के जस्ट बाद, और अभी हम एक लंबा त्यौहार मना के गुजरे हैं दशहरा से लेके दीपावली तक। अभी मैंने रामायण पे एक कविता लिखी है। रामायण अगर आप पढ़ें तो आप पाएंगे कि रामायण पूरा का पूरा सीता के त्याग पे ही है। सीता शुरू से जानती हैं, राम शुरू से जानते हैं कि सब कुछ छलावा है, जो स्वर्ण मृग है वो भी मारीच है, लेकिन मुझे जाना है। यदि अग्नि परीक्षा देनी है, राम जान रहे हैं कि सीता नहीं है, वह छाया है, फिर भी वह उसको कर रहे हैं। जब अंतिम समय में राम वापस आते हैं और एक धोबी के लांछन लगाने मात्र से वो ये नहीं सोच पा रहे हैं कि मैं सीता का त्याग करूं या सीता को अपने पास रखूं। इतने लंबे संघर्षों के बाद मैंने सीता को पुनः पाया है और एक व्यक्ति के मात्र लांछन लगा देने पे मैं सीता को त्याग दूं। जब वह इस द्वंद्व से गुजर रहे हैं तो उस द्वंद्व को सीता ने महसूस किया और सीता उस पर जो प्रत्युत्तर दे रही हैं, उनसे जो कह रही हैं अपने भाव, उस पर लिखने का प्रयास है।
आहा
ये थोड़ा अनछुआ विषय था और एज अ एक महिला के तौर पे मुझे लगा कि मुझे लिखना चाहिए। अगर थोड़ी सी भी रामायण आपकी आंखों में आए तो मैं सोचूंगी मेरा लिखना सार्थक रहा।
जी।
विजय पराजय द्वंद्व से क्या फिर, हृदय तुम्हारा कल्पित है।
हम्म आहा
विजय पराजय द्वंद्व से क्या फिर, हृदय तुम्हारा कल्पित है।
कल्पित
तो सुन लो हे रघुकुल के नायक, नाम मेरा फिर अर्पित है।
आहा
तो सुन लो हे रघुकुल के नायक, नाम मेरा फिर अर्पित है।
बहुत अच्छे बंद बिटिया। अर्पित है।
व्रत पूजा के प्रतिफल तुमको पुष्प वाटिका में पाया था।
आहा
धनुष प्रत्यंचा तोड़ो रघुवर, मन ही मन ये ध्याया था। पुनः मिले इस युग में हो तुम, प्रेम मेरा फिर अर्पित है।
हाँ आह आहा
सुन लो हे रघुकुल के नायक, नाम मेरा फिर अर्पित है।
वाह।
रनी वास बना था पंचवटी, तुम साथ में थे जब प्रिय मेरे, पर कार्य तुम्हें करने थे ऐसे, युग में किसी ने ना थे किए।
हाँ
स्वर्ण हिरन मृग, स्वर्ण हिरन मृग नैनों में ले विचलित तुमने देखा था।
आहा
आर्य सफल तुम को करने को हंस कर तब भी बोला था। सीता प्रिय है रघुवर तुमको, सीता प्रिय है रघुवर तुमको, पर धर्म हेतु सब अर्पित है।
आहा आहा हा
सुन लो हे रघुकुल के नायक, नाम मेरा फिर अर्पित है। राम राम ही राम राम हो, राम राम ही राम राम हो, युग युग गूंजे नाम तेरा।
आहा हा
मर्यादा पुरुषोत्तम तुमको, जग जाने ये काम मेरा।
हम्म
राम को राम बनाने हेतु राम को राम बनाने हेतु सीता तेरी अर्पित है।
हम्म हाँ हाँ।
सुन लो हे रघुकुल के नायक, नाम मेरा फिर अर्पित है। धन्यवाद।